हाँ बेटा, good morning. I am M S S sir from Motion Kota. ठीक है बच्चों, आज हम JEE मेंस का paper discussion करने जा रहे हैं। 24 June, shift number first, physical chemistry का डिस्कशन करेंगे हम। If a rocket runs on fuel, fuel दे रखा है आपको, ये लिक्विड ऑक्सीजन है, वेट ऑफ ऑक्सीजन रिक्वायर्ड, मतलब जो आपके पास हाइड्रोकार्बन है उस हाइड्रोकार्बन को बर्न करने के लिए जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होगी उसका मास निकालना है आपको, और CO2 जो रिलीज होगी, CO2 release होगी उसका मास आपको कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो आप पहली बात इस क्वेश्चन को करेंगे कैसे, पूछ क्या रहा है। सबसे पहली बात तो आपको पता होना चाहिए मोल कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है और स्टोइकियोमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है, और एक इजी तरीके से आप इसको कर सकते हैं। सबसे पहले क्या निकालेंगे, देखो एवरी लीटर, ठीक है ना, फ्यूल है आपके पास, तो सबसे पहले मास निकालेंगे। ठीक है ना, मास किसका निकालेंगे, जो आपको पास हाइड्रोकार्बन C15H30 आपको गिवन है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी करके। ठीक है, अब आपको पता है स्टोइकियोमेट्री लगानी है, तो पहले मोल्स कैलकुलेट करेंगे आप, किसके, इसके मोल्स निकालेंगे, मोल्स, ठीक है ना, मोल्स कैलकुलेट करके फिर यहां पर क्या लगाएंगे, स्टोइकियोमेट्री। देखें करेंगे कैसे, सॉल्यूशन आप देखें। यहां पर क्या करना है आपको, सबसे पहले आपने क्या किया, मास निकाला इसका। सबसे पहले आपने क्या किया, इसका मास हम कैलकुलेट करेंगे, इसका मास आप क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। मास निकाला आपने, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। ठीक है, वॉल्यूम क्या है एमएल में, डेंसिटी क्या है ग्राम पर एमएल, तो एमएल से एमएल कैंसिल हो जाएगा और आपके पास इतना ग्राम मास आ गया। किसका मास आया ये, जो आपके पास हाइड्रोकार्बन है, कौन है, C15H30। ठीक है, अब उसके बाद में क्या करेंगे, मोल्स कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, अब मोल्स कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या चाहिए बेटा, आपको गिवन मास चाहिए। मास कितना निकाला आपने हाइड्रोकार्बन का, 756, यहां पर ये है ना 756 है, 756। अब यहां पर मोलर मास कितना हो जाएगा, कार्बन है आपके पास 15 कार्बन है, 15 15 इंटू ट्वेल्व से आ जाएगा 180 और हाइड्रोकार्बन का आ जाएगा आपके पास 30। टोटल मिलाकर के आपके पास मोलर मास जो हाइड्रोकार्बन का आएगा 210 ग्राम आ जाएगा। मोल्स आप निकालेंगे सी फिफ्टीन एस थर्टी के तो ये आ जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैंने आपको बताया था मोल्स निकालने के बाद में स्टोइकियोमेट्री लिखेंगे। हाइड्रोकार्बन है आपके पास, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराई, तो देखो जितने भी हैं आपके पास कार्बन सारे के सारे किस में कन्वर्ट होंगे, ऑक्सीजन में। तो 15 कार्बन है हाइड्रोकार्बन में, तो बताओ ऑक्सीजन कितनी बनेगी, ऑक्सीजन बनेगी 15, मतलब CO2 जो आपके पास बनेगी 15। H2O कितना बनेगा, हाइड्रोकार्बन के अंदर जितने भी H2O है, कितने H2O है, 15, तो यहां पर 15 H2O का फॉर्मेशन आपको मिलेगा। तो एक बात बताओ, यहां से रिक्वायर्ड ऑक्सीजन आपके पास जब इसको सोल्व करेंगे तो 15 बाई टू ओ टू हो जाएगा। तो एक बात बताओ, इससे पता लग रहा है कि 1 मोल हाइड्रोकार्बन 15 बाई टू मोल ओ टू से रिएक्शन करेगा और 15 मोल सी ओ टू बनाएगा और 15 मोल एच टू ओ बनाएगा। तो मोल्स के रेस्पेक्ट में बात की जाती है स्टोइकियोमेट्री के अंदर, मोल्स भी लिया जा सकता है, वॉल्यूम ऑफ गैस भी लिया जा सकता है, ठीक है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मास पे अप्लाई नहीं कर सकते। तो पहले आपने मास निकाला, ठीक है, यहां पर मास निकाल के मोल्स निकाला, मोल में स्टोइकियोमेट्री को अप्लाई किया, तो इसका 1 मोल हाइड्रोकार्बन 15 बाई टू मोल ओ टू के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो 3.6 मोल हाइड्रोकार्बन जो होगा वो इतने मोल ओ टू के साथ रिएक्शन करेगा। कितना सी ओ टू बनेगा? आप कहोगे सर 1 से 15 बन रहा है, तो यहां पर 15 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स मोल सी ओ टू का फॉर्मेशन होगा। और एच टू ओ कितना बनेगा? 15 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स मोल एच टू ओ का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब क्या निकालना है आपको? मास निकालना है ना। मास निकालने के लिए क्या करेंगे? Number of moles into molecular weight करेंगे। अच्छा एक बात बताओ, मोलिकुलर वेट यहां पर क्या है बेटा? मोलिकुलर वेट है ये, ठीक है ना। तो यहां पर अपन क्या करेंगे, O2 का मास, O2 के moles into molar mass, O2 का कितना आएगा? 32 आएगा ना। कैसे? एक ऑक्सीजन का कितना होगा? 16, तो 2 का कितना हो जाएगा? 32। आप मल्टीप्लाई करेंगे, रिक्वायर्ड मास ऑफ O2 आपके पास कितना मिलेगा? 2592 ग्राम। अच्छा CO2 का मास जो बनेगा वो भी इसी तरीके से निकालेंगे। ये क्या है? मोल्स ऑफ CO2, और ये क्या है? CO2। CO2 का मास भाई यहां पर अपने पास जो हो रहा है ना, अच्छा यहां पर ये 3.6 है बेटा, ठीक है ना, इसको ध्यान से देखिएगा आप। आप यहां पे देखेंगे तो आपके पास ये जो है आप यहाँ पे देखेंगे तो बेटा यहाँ पर जो आएगा अपने पास 3.6 है, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, 3.6, ठीक है ना। ये तो मोल है आपके पास, 15 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स मोल बने किसके, सी ओ टू के। अब उसको मोलर मास से मल्टीप्लाई करेंगे जो 44 है, तो जो आपके पास सी ओ टू का मास बनेगा वो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। और आपके पास आंसर कौन सा जाएगा इसमें, आंसर आप लगा सकते हैं सी ऑप्शन, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई होगी। ऐसे कोई भी क्वेश्चन हो, सबसे पहले आप मोल्स निकालेंगे, स्टोइकियोमेट्री लगाएंगे और अपना फाइनल आंसर कैलकुलेट करेंगे।
Question number 2, consider the following pair of electron. The pairs of electron present in degenerate orbital is are. तो डीजनरेट ऑर्बिटल कौन से होंगे जिनकी एनर्जी सेम होगी। जैसे ऑप्शन ए में दो पेयर हैं ऑर्बिटल के, एक थ्री पी और दूसरा है थ्री डी। थ्री पी और थ्री डी की एनर्जी तो सेम होगी नहीं, तो ये डीजनरेट ऑर्बिटल का पेयर नहीं बनेगा। बी ऑप्शन में जो ए और बी हैं वो थ्री डी और थ्री डी हैं, तो दोनों थ्री डी ऑर्बिटल की एनर्जी सेम होने से ये डीजनरेट ऑर्बिटल का पेयर बनेगा। इसी तरह सी ऑप्शन में ए और बी में एक फोर डी है और एक थ्री डी है, फोर और डी और थ्री डी की एनर्जी भी सेम नहीं होगी, तो ये भी डीजनरेट ऑर्बिटल का पेयर नहीं होगा। तो इसका आंसर होगा B, three D three D degenerate orbital होंगे, इनमें इलेक्ट्रॉन्स के पेयर होंगे। तो इसका आंसर होगा ओनली बी। ये क्वेश्चन नंबर 3, केमिकल बॉन्डिंग और कोऑर्डिनेशन दो चैप्टर के जो है ऑप्शन लेकर के बनाया गया है। तो P T C L four two minus platinum five D series का एलिमेंट है और फाइव डी सीरीज एलिमेंट का जेड इफेक्टिव ज़्यादा होने से डेल्टा की वैल्यू ऑलवेज पेयरिंग एनर्जी से ज़्यादा हो गई, इसलिए कोई भी लिगेंड हो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग करा देगा। तो इसमें प्लेटिनम का ऑक्सीडेशन कितना है, plus two, five D eight configuration है, सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हो जाएंगे। एक डी ऑर्बिटल इनर सेल का वेकेंट होगा और हाइब्रिडाइजेशन होगा D S P two. B R F five, five bond pair हैं और ब्रोमीन पर एक लोन पेयर होगा, स्टेरिक नंबर 6, इसका हाइब्रिडाइजेशन होगा S P three D two.
PCl5 में बॉन्ड पेयर 5 है, लोन पेयर 0 है, sp3d hybridization होगा इसका। CONH3 का whole six three plus, CO plus three, ammonia strong field ligand है, इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग करा देंगे, डेल्टा की वैल्यू, डेल्टा की वैल्यू या डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से ज़्यादा होगी। टी टू जी में 6 इलेक्ट्रॉन होंगे, इजी ऑर्बिटल वैकेंट होंगे इनर सेल के, इसलिए D two S P three hybridization होगा, inner orbital low spin complex बनेगा। इसका आंसर होगा ए का थर्ड, बी का फोर, ए का थर्ड, बी का फोर, सी का फर्स्ट और डी का सेकंड। बी ऑप्शन इसका होगा answer.
For a reaction at equilibrium, आपको एक रिएक्शन गिवन है ये, ठीक है ना। The relation between dissociation constant, मतलब डिसोसिएशन कांस्टेंट मतलब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, ठीक है ना। Degree of dissociation means alpha and equilibrium pressure मतलब पी टोटल के बीच में आपको क्या बताना है, रिलेशन बताना है। तो बेटा एक बात पता लग गई होगी, ये जो क्वेश्चन है ना ये है केमिकल इक्विलिब्रियम का, केमिकल इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन है, ठीक है। करना क्या है इस क्वेश्चन में आपको, यहां पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन वाले जो क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर निकालना है। इनमें से कोई एक आंसर आपके पास आने वाला है। चलो सबसे पहले क्या करेंगे, देखो भाई सबसे पहले कोई भी ऐसे क्वेश्चन होते हैं ना, तो यहां पर जो आपके पास स्टार्टिंग है उसका 1 मोल एज्यूम कर लेंगे, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा है, उसके अकॉर्डिंग यहां पर बी और सी के मोल्स कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। फिर बाद में यहां पर क्या करेंगे, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में रखेंगे और पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में रख करके और यहां पर हमारे पास एक रिलेशन आएगा जो आपको इनमें से कोई एक ऑप्शन मिलने वाला है। चलो देखो यहां पर क्या है, देखो ये क्वेश्चन है, तो इसमें आपने क्या किया, इनिशियल मोल जो आपने एज्यूम किए हैं, आप कोई भी मोल जब आप एज्यूम करो तो ऐसा एज्यूम करो जो 1 हो या फिर परसेंटेज हो तो 100 हो। तो इनिशियल मोल 1 है, यहां पर कितना है बी और सी, मतलब बी और सी के जो इनिशियल मोल प्रोडक्ट के हैं वो कितना है 0। Final mole degree of DOD means degree of dissociation कितना है भाई, अल्फा है, ठीक है। कलर चेंज करते हैं, डीओडी क्या है? अल्फा है, तो वन में से अल्फा, यहां पर अल्फा है बेटा, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, जब इसका वन मोल ए का रिएक्शन करेगा तो बी का वन मोल बनेगा, अल्फा मोल रिएक्शन करेगा तो अल्फा ही बनेगा, ठीक है। अच्छा सी का कितना बनेगा? वन से वन बाई टू बन रहा है, तो यहां से अल्फा बाई टू बनेगा। इसको सही कर लीजिएगा आप, थोड़ा सा एरर है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, फाइनल मोल्स कहां की बात हो रही है? एट इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम पर फाइनल मोल्स आप कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे? वन माइनस अल्फा कैसे आएगा? One minus alpha plus alpha plus alpha by two, तो आपके पास क्या आ जाएगा? ये वाली वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है? उसके बाद क्या करेंगे? हाँ सर ये बात तो समझ में आ रही है। पी टोटल आपको इक्विलिब्रियम पे मानना है, पी एटीएम मान लो, ठीक है ना। ये एटीएम है बेटा, क्या ये एटीएम, ठीक है ना। तो केपी is equal to क्या होगा? आपको होगी sir partial pressure of B की पावर कितनी आएगी? वन, क्योंकि यहां पर कोफिशिएंट कितना है? One. Partial pressure of C की पावर कितनी आएगी? वन बाई टू, और अपोन में क्या आएगा? पार्शियल प्रेशर ऑफ ए की पावर कितनी आएगी? वन। अच्छा एक बात बताओ, यहां पर partial pressure of A gas का क्या मिलेगा? Remaining moles of A at equilibrium कितना है? वन माइनस अल्फा, ठीक है, अपॉन टोटल मोल कैसे निकालेंगे? अच्छा पार्शियल प्रेशर कैसे निकालते हैं? Mole fraction into total pressure. जैसे ए का आप पार्शियल प्रेशर कैलकुलेट करना चाह रहे हैं तो mole fraction of A into total pressure. तो मोल फ्रैक्शन कितनी है? Remaining moles of A one minus alpha upon total mole. Total mole कितना आ रहा है इक्विलिब्रियम पे? One plus alpha by two, ठीक है ना, सही लिखा हुआ है, इनटू पी टोटल, पी मान लिया। उसी तरीके से पी भी निकाल सकते हैं आप। बी के कितने मोल्स हैं इक्विलिब्रियम पे? अल्फा मोल्स है सर। टोटल मोल कितना आएगा? वन प्लस अल्फा और ये पी टोटल। उसी तरीके से आप क्या करेंगे, सी निकाल लेंगे, ठीक है ना। सी कैसे निकालेंगे? वही सी के मोल्स कितने हैं? Alpha by two. Total moles आपने देखा इक्विलिब्रियम पे कितने हैं? One plus alpha by two into total pressure. तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी, पार्शियल प्रेशर आपने कैलकुलेट किया है सर, देखो आप, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब तो सर हमारे को केपी की टर्म में यहां पर KP is equal to partial pressure of C की पावर वन और पार्शियल प्रेशर ऑफ सी की पावर वन बाई टू आएगी, वन बाई टू है ना coefficient, partial pressure of B की पावर वन और पार्शियल प्रेशर ऑफ ए की पावर वन। यहां पर ये वाली वैल्यू पुट करेंगे, सोल्व करेंगे तो कोई ना कोई ऑप्शन यहां पर मैच करेगा। चलो देखते हैं, आपको पता लग गया होगा कि करना क्या है, ठीक है। तो यहां पर देखो आप, ये है, ये है, तो यहां पर आपने ये वाली वैल्यू पुट करी पार्शियल प्रेशर ऑफ बी की, ये पार्शियल प्रेशर ऑफ सी, इसको पुट किया आपने, ठीक है। तो यहां पर पुट किया तो यहां पर जो भी आपके पास क्रॉस हो रहा है ना, उसको अपन क्रॉस कर देंगे। तो कौन कौन क्रॉस हो रहा है देखते हैं, यहां पर कलर चेंज करके देखते हैं। हाँ, यहां पर देखो आप, इधर से कलर चेंज होगा अपना, ये देखो। देखो एक बात बताओ, तुम्हें यहां पे लग रहा है ना कि यहां से P की पावर वन है तो ये गया, ये गया, ठीक है सर। यहां से one plus alpha by two गया, यहां से भी गया one plus alpha by two, हाँ सर गया। तो अब क्या बचा, अल्फा बचा है, कौन सा वाला, ये वाला, ठीक है ना। यहां से क्या बचा, alpha by two into P की power one by two, alpha by two की पावर वन बाई टू। यहां से देखो आप ये, ये वाली चीज, ठीक है ना। तो यहां पर आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब उसके बाद में क्या है, यहां पर ये वन माइनस अल्फा, कौन सी वाली वैल्यू है, ये रहा वन माइनस अल्फा, और ये हो जाएगा आपके पास one plus alpha by two नीचे आ जाएगा, उसकी पावर कितनी है, वन बाई टू। अब आप इसको सोल्व कर सकते हो, कैसे, इसका एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम ले लिया टू, ठीक है। तो टू एलसीएम ले लिया तो यहां पर आ जाएगा अल्फा, यहां पर आ जाएगा टू प्लस अल्फा, ठीक है ना। अब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास ये वाली वैल्यू मिल जाएगी। बात समझ में आ रही होगी, थोड़ी सी कैलकुलेशन थी बट इजी क्वेश्चन था। आपको पता है ये वाले क्वेश्चन स्टार्टिंग में करवाए जाते हैं, जब डिग्री ऑफ डिसोसिएशन की बात करते हैं, पी सी एल फाइव की बात करते हैं, कोई भी गैस की बात करते हैं, तो इस वाले, इस टाइप के क्वेश्चन आपको जनरली करवाए जाते हैं और आप इसको कर सकते थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, और मैं सोचता हूं कि आपका ये क्वेश्चन सही गया होगा, थोड़ी सी कैलकुलेशन थी, ठीक है। Given below are two statement, दो स्टेटमेंट आपको गिवन है, ठीक है ना। स्टेटमेंट क्या है, emulsion of oil in water are unstable and sometime they separate into two layer on standing. एक बात बताओ, जैसे आपके पास वाटर है, इसके अंदर क्या है, वाटर है। अब आपने क्या किया, इस वाटर के अंदर आपने क्या किया, ऑयल ऐड कर दिया, अब आपने क्या किया, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया। मिक्स करने के लिए एक यहां पर क्या कर दिया, ये है, इससे क्या कर दिया, अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर दिया, तो ये क्या हो जाएंगे, मिल जाएंगे, ठीक है ना। और मिलने के बाद इसका कौन सा सॉल्यूशन बनेगा, हेटेरोजीनियस, हेटेरोजीनियस, हेटेरोजीनियस सॉल्यूशन बनेगा। तो हेटेरोजीनियस सॉल्यूशन बनेगा। अब आपने इसको छोड़ दिया कुछ टाइम के लिए, तो कुछ टाइम के लिए छोड़ देंगे ना, तो ये दोनों क्या बना लेंगे, अलग-अलग लेयर बना लेंगे, अलग-अलग लेयर बना लेंगे। मतलब वाटर की लेयर क्या होगी, नीचे होगी, क्योंकि इसकी डेंसिटी क्या होती है, ज़्यादा होती है, और ऑयल की लेयर क्या होगी, ऊपर होगी। अलग-अलग सेपरेट लेयर बन जाएगी। तो हमारा जो काम था, हमने जो काम किया तो वेस्ट हो गया। तो इसमें थर्ड टाइप के सब्सटेंस मिक्स किए जाते हैं बेटा। उससे क्या होता है कि जो इमल्सन बना है ना, ये जो है ना इमल्सन, इस इमल्सन की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है ना। तो स्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए इसमें क्या मिलाए जाते हैं, इलेक्ट्रोलाइट। क्या मिलाए जाते हैं, इलेक्ट्रोलाइट सब्सटेंस मिक्स किए जाते हैं इसके अंदर। उससे क्या होता है, उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो एक बात बताओ, स्टेटमेंट फर्स्ट सही लग रहा है, for stabilization of emulsion excess of electrolyte is added. मुझे तो दोनों सही लग रहे हैं और आपको भी दोनों सही लगने चाहिए, ठीक है ना। तो देखो यहां पर इसके ऑप्शन क्या है, both statement first and statement second are correct, दोनों सही है, फर्स्ट ऑप्शन जाना चाहिए, क्लियर है। तो आपका आंसर यहां पे वन होना चाहिए। देखो, देखो यहां पर भी यही है, emulsion of water in oil are unstable, unstable है ना, ठीक है, तभी तो इमल्शन बनाते हैं। दो आपके पास नॉन सोल्यूबल इमिसिबल लिक्विड है ना, उनको जब मिक्स किया जाएगा तब हेटेरोजीनियस सॉल्यूशन बनेगा, जिसको इमल्शन बोला जाता है। उसके अंदर कुछ सब्सटेंस ऐड किए जाते हैं जिसको क्या बोला जाता है, emulsifying agent, like as electrolyte होते हैं। वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट। उससे क्या होती है, स्टेबिलिटी क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है।
Question number 6, given below are the oxide Na2O, H2O3, N2O, NO and Cl2O7. Number of amphoteric oxide. तो आप जानते हैं कि यूजुअली मेटल ऑक्साइड्स कैसे होते हैं नेचर में, basic. Usually non metal oxide nature में कैसे होते हैं, एसिडिक।
लेकिन चार नॉन मेटल ऑक्साइड न्यूट्रल हैं, N two O, N O, H two O और सी ओ। और ये A S two O three nature में कैसा होता है, एम्फोटेरिक नेचर का ऑक्साइड है। तो इसमें एक ही ऑक्साइड है जो एम्फोटेरिक नेचर का है, ए एस टू ओ थ्री। ये बेसिक है, ये दोनों न्यूट्रल हैं और ये C L two O seven acidic oxide है। तो C L two O seven acidic है, नॉन मेटल ऑक्साइड है, ये भी नॉन मेटल है लेकिन ये न्यूट्रल ऑक्साइड है। ये एम्फोटेरिक है और ये मेटल का ऑक्साइड है, बेसिक होगा नेचर में। क्वेश्चन नंबर सेवन मेटलर्जी का क्वेश्चन है, ओर्स पर बेस्ड है। सारे ओर्स एनसीईआरटी में दे रखे हैं मेटलर्जी चैप्टर में, वही हैं। स्फेलेराइट, जिंक ब्लेंड का एक नाम और भी है स्फेलेराइट, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। कैलामाइन, कैलामाइन जिंक का कार्बोनेट और है, ये भी एनसीईआरटी में दिया हुआ है। गैलेना, गैलेना लेड का सल्फाइड और है और सिडेराइट आयरन का कार्बोनेट और है। तो एनसीईआरटी पर बेस्ड क्वेश्चन है, एनसीईआरटी पे जो और की लिस्ट दी है मेटलर्जी में वही ऑप्शन है। ए का फोर, बी का थर्ड, सी का सेकंड और डी का first. Option A is correct है। क्वेश्चन नंबर एट, ये भी एनसीईआरटी पर बेस्ड क्वेश्चन है, हाइड्रोजन एंड इट्स कंपाउंड का। The highest industrial consumption of molecular hydrogen is to produce compound of element. तो हाइड्रोजन का जो मैक्सिमम कंजप्शन है वो मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन का मैक्सिमम जो कंजप्शन है वो नाइट्रोजन का कंपाउंड अमोनिया बनाने में किया जाता है इंडस्ट्रीज में। तो अमोनिया बनाने में तो नाइट्रोजन का कंपाउंड है अमोनिया, इसी में मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन का मैक्सिमम कंजप्शन होता है इंडस्ट्रीज में। ये एस ब्लॉक जो एलिमेंट है उनका क्वेश्चन है, ये भी एनसीईआरटी बेस्ड है। Which of the following statement are correct? Both LiCl and MgCl2 are soluble in ethanol. Correct है। Like dissolves to like, covalent character ज़्यादा होने से ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ज़्यादा सॉल्युबल हैं। The oxide of Li2O and MgO combined with excess of oxygen to give superoxide. नहीं, सुपर ऑक्साइड ऑक्सीजन के एक्सेस में केवल तीन ही एलिमेंट बनाते हैं, सीजियम, रूबिडियम और पोटेशियम।
एल आई एफ और एल आई टू इन दोनों की जो सॉल्युबिलिटी है वाटर में वो कम है due to more lattice energy. Lattice energy इनकी ज़्यादा होने से तो L I F is less soluble in water, ये तो करेक्ट है, लेकिन L I two is more soluble in water, ये इनकरेक्ट है। तो इसमें ए और सी करेक्ट हैं, और ऐसा ऑप्शन अपने पास कौन सा है जिसमें ए एंड सी करेक्ट हैं? ए ऑप्शन है। ए डाइबोरान के स्ट्रक्चर पर बेस्ड क्वेश्चन है जो केमिकल बॉन्डिंग में भी दिया है और बोरॉन फैमिली में भी दिया है एनसीईआरटी में पी ब्लॉक में। Identify the correct statement for B two S six from those given below. In B two S six all B H bond are equivalent, incorrect है। ब्रिज बॉन्ड और टर्मिनल बॉन्ड दोनों डिफरेंट होते हैं, दोनों की लेंथ और एनर्जी अलग है, तो सारे बॉन्ड इक्विवेलेंट नहीं है। In B two S six there are four three centre two electron bond, ये भी इनकरेक्ट है। Three centre two electron bond दो ही होते हैं डाइबोरेन में। B two S six is a Lewis acid, correct है, क्योंकि डाइमर बनने के बाद भी B two S six electron deficient है, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, तो ये लुईस एसिड की तरह बिहेव करता है और लुईस बेस के साथ रिएक्ट करता है। From B F three and N A B H four, correct है। बी एफ थ्री से भी बना सकते हैं इसे, बी एफ थ्री पर रिएक्शन करा दो L I A L H four की, तो डाइबोरेन बन जाती है बी टू एस सिक्स और प्लस एल आई एफ और ए एल एफ थ्री। इसी तरह एन ए बी एच फोर से भी बना सकते हैं डाइबोरेन। N A B H four पर आयोडीन की रिएक्शन करा दो। ये दोनों रिएक्शन एनसीईआरटी में दे रखी है डाइबोरेन के प्रिपरेशन में। तो आयोडीन की रिएक्शन कराने पर रेडॉक्स रिएक्शन होती है, एन ए आई का फॉर्मेशन होगा और प्लस एच आई और प्लस बी टू एस सिक्स बनेगा। तो ये डाइबोरेन के दोनों प्रिपरेशन मेथड दे रखी हैं एनसीईआरटी में, तो ये करेक्ट है। B two S six Lewis acid है और इसको बी एफ थ्री और इनसे सिंथेसाइज कर सकते हैं। तो इसके ऑप्शन होंगे सी और डी करेक्ट है, तो सी और डी का ऑप्शन अपने पास सी है, तो सी करेक्ट है इसका।
Question number 11, the most stable trihalide of nitrogen is. ये कोवेलेंट कंपाउंड है और कोवेलेंट कंपाउंड की स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके? कोवेलेंट कंपाउंड की स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी बॉन्ड स्ट्रेंथ के। और एन एफ थ्री से एन आई थ्री तक साइज बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, बॉन्ड एनर्जी या बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होने से इनकी जो स्टेबिलिटी है वो क्या होगी, कम हो जाएगी। तो मोस्ट स्टेबल कौन होगा, एन एफ थ्री। तो ऐसा ऑप्शन अपने पास कौन सा है, ए है। N F three most stable compound होगा इन सभी चारों कंपाउंड में। ये क्वेश्चन नंबर 12 इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री का क्वेश्चन है ये। Which one of the following elemental forms is not present in the enamel of teeth? जो दांतों के ऊपर एक इनेमल बनता है उसमें फ्लोर एपेटाइट होता है। कौन सा कंपाउंड होता है? फ्लोर एपेटाइट, जिसका फॉर्मूला यह है three C A three P O four का whole twice dot C A F two. तो इसमें कैल्शियम प्लस टू आयन है, फ्लोराइड आयन है और फास्फोरस प्लस फाइव में होगा पी ओ फोर थ्री माइनस में। फास्फोरस प्लस थ्री ऑक्सीडेशन में नहीं होता इसमें। तो enamel of the surface of the teeth ये होता है। एनसीईआरटी में इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, उसमें इनेमल ऑफ टीथ दिया हुआ है, इसमें ये फॉर्मूला है। कैल्शियम आयन और फास्फोरस की ऑक्सीडेशन प्लस फाइव है, तो प्लस थ्री में नहीं होगा फास्फोरस, तो इसका आंसर होगा बी।
तो बच्चों अब देखिए इस क्वेश्चन में आ, इसमें हमें दे रखा है यहाँ पर in the given reaction sequence the major product C is. Reaction हमें दे रखा है सी एट एच टेन का रिएक्शन हमें कराना है एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर से। ए दे रखा है, देन रिएक्शन ब्रोमीन से कराना है विद हाई टेम्परेचर। बी और बी के बाद फिर अल्कोहलिक के दे रखा है, सी बताना है हमें। कुल मिलाकर हमें फाइनल प्रोडक्ट सी बताना है और ये डिफरेंट हमें आंसर्स यहाँ पर गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर ये देखना है कि सी एट एच टेन ये जो मॉलिक्यूल है, ये मॉलिक्यूल यहाँ पर क्या हो सकता है, इसको हमें समझना होगा। तो देखिए, हाँ, ये जो मॉलिक्यूल मैं बात कर रहा था सी एट एच टेन हमें जो मॉलिक्यूल दे रखा है, पहले ये सोचना है कि ये किस टाइप का मॉलिक्यूल होगा। तो देखिए यहाँ पर आप ठीक से देखिए, इस मॉलिक्यूलर फॉर्मूला के अगर हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करें तो कुछ तो ये लग रहा है कि सी एट एच टेन का मतलब ये एरोमेटिक टाइप का मॉलिक्यूल होगा। एरोमेटिक से मतलब ये है कि बेंजीन उसमें प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। बेंजीन के हमने बात करी तो ये हमने यहाँ पर बेंजीन को ऐसे ड्रॉ करा। अब देखिए हमें पता है बेंजीन में सिक्स कार्बन होते हैं, तो एट में से सिक्स कार्बन का तो रिंग हमने बना दिया, टू कार्बन यहाँ पर अभी हमें और अवेलेबल है। अब टू कार्बन से क्या क्या स्ट्रक्चर हम लोग बना सकते हैं तो समझना, एक स्ट्रक्चर तो हमने ये बनाया C H two single bond C H three, एक तो ये पॉसिबिलिटी है। तो जरा देखिए अगर हम इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला चेक करें तो फॉर्मूला इसका यही लगभग आता है, ठीक है। उसके बाद एक फॉर्मूला हम और कंसिडर कर सकते हैं, एक कंपाउंड और कंसिडर कर सकते हैं, वो है C H three single bond C H three. This compound is orthoxylene. अब बहुत केयरफुली समझिएगा कि हमें यहां पर सिर्फ मॉलिक्यूलर फॉर्मूला गिवन है, ये बताना है कि इसका प्रोडक्ट क्या होगा। अरे बात समझ। और अगर हम ऑप्शंस को देखें तो इस ऑप्शन में आप यहां देख रहे हैं कि बेंजीन से टू कार्बन का एक चेन बना रखा है, यहां पर भी बेंजीन से टू कार्बन का चेन बना रखा है, ठीक है, यहां पर भी बेंजीन से टू कार्बन का चेन बना रखा है और यहां पर भी बेंजीन से टू कार्बन का चेन बना रखा है। इट मीन्स ये पॉसिबिलिटी है कि ये वाला जो ऑर्थोजाइलिन जिसकी हम बात कर रहे हैं ये तो पॉसिबल नहीं हो सकता। अगर पॉसिबल होगा मॉलिक्यूल तो फिर ये वाला पॉसिबल होगा, दैट इज एथाइल बेंजीन। तो इसका मतलब यहां पर ये जो हमें कंपाउंड दे रखा है इसकी स्टार्टिंग हमें किससे करनी है, इस वाले कंपाउंड से, दैट इज एथाइल बेंजीन। अब जरा देखिए एथाइल बेंजीन का अगर हम नाइट्रेशन करें तो क्या बनता है, तो जरा देखिएगा इस केस में ये इसका सॉल्यूशन इथाइल बेंजीन की बने, इथाइल बेंजीन का H N O three plus H two S O four दे रखा है, डेफिनेटली ये नाइट्रेशन है, नाइट्रेशन ऑफ इथाइल बेंजीन। तो इस केस में क्या पॉसिबिलिटी होगी, एक तो ऑर्थो बनेगा एक पैरा बनेगा। तो यहाँ पर हमने मेजर किसको माना, मेजर हमको मा, हमने माना यहाँ पर पैरा नाइट्रो को, कि पैरा नाइट्रो यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये कंपाउंड बना पैरा नाइट्रो इथाइल बेंजीन। अब इसकी फर्दर रिएक्शन अगर हम ब्रोमीन से कराते हैं हाई टेम्परेचर पर तो ये बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा, मींस बेंजाइलिक कार्बन पर एक हाइड्रोजन एटम ब्रोमीन से रिप्लेस होगा, ठीक है, हाई टेम्परेचर पर कर रहे हैं ये। तो यहां से CH से एक H हटेगा और एक Br यहां पर अटैच्ड हो जाएगा, इसको हम बोलते हैं बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। ये प्रोडक्ट बना और उसके बाद फिर नेक्स्ट जो रिएक्शन दे रखा है क्लियर कर दे रखा है, अल्कोहलिक केवेज दे रखा है, और हमको पता है अल्कोहलिक केज का काम होता क्या है, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन करना। तो इस केस में क्या होगा, यहां पर इस कार्बन से बीटा एटम जो होगा वो एलिमिनेट होगा, ठीक है, और, अ, मतलब इस कार्बन से ब्रोमीन एलिमिनेट होगा। अगर ये अल्फा है तो ये वाला बीटा है, और बीटा कार्बन से कौन एलिमिनेट हो जाएगा, एक हाइड्रोजन एटम एलिमिनेट हो जाएगा। तो अल्टीमेटली अल्फा और बीटा के बीच में एक डबल बॉन्ड इसमें आ जाता है। तो फाइनल प्रोडक्ट ये वाला मॉलिक्यूल बनेगा, दैट इज पैरा नाइट्रो। तुम्हें याद होना चाहिए बेंजीन पर ये जो ग्रुप होता है विनाइल, इसको हम स्टायरीन भी बोलते हैं। तो एक तरह से नाम इसका ये भी हो सकता है पैरा नाइट्रो स्टायरीन भी हम इसको बोल सकते हैं। तो यही इसका फाइनल आंसर होगा। तो देख लेते हैं इसका कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसका आंसर जो बी होगा, बी ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो एक बार फिर से क्वेश्चन को जरा हम देखें, आ, ये हमें दे रखा है, तो यहाँ पर जरा देखिए इस केस में ये जो इसका ऑप्शन नंबर बी है यही इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन यहाँ पर इसमें हमें टू स्टेटमेंट दे रखा है। फर्स्ट स्टेटमेंट है, two statements are given below. Statement number first क्या दे रखा है देखिए, the melting point of monocarboxylic acid with even number of carbon atom is higher than that of with odd number of carbon atom acid immediately because, uh, below and above in, uh, it, uh, in the series। ठीक है, सिंपल सी बात है। हमें जो कह रखा वो है कि कार्बोक्सिलिक एसिड है, odd number of carboxylic acid भी होता है और इवन नंबर, अ, के भी कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं। तो ये कह रखा है कि इवन नंबर का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो उसके पहले वाले और बाद वाले odd number of carboxylic acid के मेल्टिंग पॉइंट से कंपेटिवली ज्यादा ही होता है। तो ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है। ऐसा क्यों सही है? क्योंकि देखिए अगर मॉलिक्यूल में even number of carbon atoms होते हैं, जैसे मैं यहाँ पर कह सकता हूं कि मान लीजिए ये मॉलिक्यूल है, आ, इस टाइप से इसमें ऐसे मॉलिक्यूल है, ठीक है ना। कितने कार्बन है इसके अंदर? 1 2 3 4 5 6, 6 कार्बन का है, इवन, इवन नंबर ऑफ कार्बन है। तो इस केस में क्या होगा, ऐसा ही एक मॉलिक्यूल और भी होगा, वो ये रहा सी डबल ओ एच, ऐसा ही एक मॉलिक्यूल और भी होगा सी डबल ओ एच। तो कहने का मतलब मॉलिक्यूल जितने सिमेट्रिकल होते हैं उतना ही उनका जो क्लोज्ड पैक्ड होता है, जो पैकिंग एफिशिएंसी होती है वो बहुत ज्यादा होती है। और चूंकि पैकिंग एफिशिएंसी बहुत ज्यादा होती है तो इसीलिए इनका मेल्टिंग पॉइंट भी कंपेटिवली ज्यादा ही होता है, ठीक है ना। अब इसी में हम बात करें स्टेटमेंट नंबर सेकंड की, the solubility of monocarboxylic acid in water decreases with increase in molar mass. Simple सी बात है, कार्बोक्सिलिक एसिड में वन कार्बन से two carbon, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten ऐसे बढ़ते चले जाएं तो क्या होगा? कार्बोक्सिलिक एसिड तो फिक्स है, उसमें तो कोई चेंज हो नहीं रहा है, लेकिन जो नंबर ऑफ कार्बन, कार्बन की जो चेन है वो चेन तो बढ़ रही है ना, मॉलिक्यूलर मास बढ़ रहा है मतलब कार्बन चेन बढ़ रहा है, और कार्बन चेन बढ़ रहा है तो कार्बन चेन बेसिकली पार्ट कौन सा है? वो तो एक नॉन पोलर पार्ट है। और वाटर की हम बात कर रहे हैं सॉल्युबिलिटी की, वाटर कैसा मॉलिक्यूल, वो तो पोलर, पोलर मॉलिक्यूल है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर, अ, one carbon, two carbon, three carbon, four carbon की ऐसे हम बढ़ते चले जाएं नीचे की तरफ, तो जो नॉन पोलर पार्ट होगा, जो नॉन पोलर कार्बन चेन होगी वो बढ़ती चली जाएगी, और उसके बढ़ने से क्या होगा, वाटर में सॉल्युबिलिटी उनकी कम होती चली जाएगी। और याद रखिएगा कार्बोक्सिलिक एसिड में फर्स्ट फोर कंपाउंड जो होते हैं, फर्स्ट फोर कंपाउंड तो वाटर सॉल्युबल होते हैं, और जब उसके बाद, उसके बाद फिर हम देखते हैं नीचे जाने पर धीरे-धीरे वाटर सॉल्युबिलिटी कम होती चली जाती है। तो इस केस में यहाँ पर जो स्टेटमेंट नंबर फर्स्ट है वो भी करेक्ट है, स्टेटमेंट नंबर टू दे रखा है वो भी करेक्ट है। इट मीन्स इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो देखिए इसका ये सॉल्यूशन भी लिखा हुआ है। Even number of carbon atom are symmetrically, so they are tight packed in crystal lattice, hence have high lattice energy. We need high temperature to change their state. Melting point का मतलब क्या है? स्टेट चेंज करना ही तो है, सॉलिड से लिक्विड में लेकर आना है। तो we need high temperature to change their state, so they have higher melting point. तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन ही कह सकते हैं इसको। Which of the following is an example of conjugated diketone? Diketone होना चाहिए, कॉन्जुगेटेड बताना है। तो यहां पर देखिए इस केस में ए बी सी डी हमें चार ऑप्शन दे रखा है, इसमें कीटोन यहां पर भी दे रखा है, कीटोन यहां पर भी दे रखा है, लेकिन साफ-साफ दिख रहा है कि ये वाला कीटोन इस कीटोन के कहीं कोई कॉन्जुगेशन में नहीं है, मतलब यहाँ पर इसके और इसके बीच में किसी टाइप का कोई रेजोनेंस नहीं है। इट मीन्स ऑप्शन जो ए दे रखा है वो तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता। बी की बात करें, बी में देखो यहाँ पर ये कीटोन है और एक कीटोन यहाँ पर है, ये असाइक्लिक कीटोन है तो ये साइक्लिक कीटोन है, और हम ये भी देख रहे हैं कि इसका इसके साथ कोई कॉन्जुगेशन या कोई किसी टाइप का रेजोनेंस पॉसिबल नहीं हो रहा है, तो ये भी इसका आंसर पॉसिबल नहीं होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट ऑप्शन सी की बात करें। इस सी वाले में डेफिनेटली इसको हम कह सकते हैं कि यही इस क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए। कैसे होना चाहिए जरा देखिए, यहां पर ये जो डबल बॉन्ड है और ये जो डबल बॉन्ड है, ये कीटोन, ये भी कीटोन, तो डाई कीटोन तो बेसिकली है ये, ठीक है ना।
और ये वाला जो पाई बॉन्ड है वो इस पाई बॉन्ड के कॉन्जुगेशन में है और ये पाई बॉन्ड भी इस पाई बॉन्ड के कॉन्जुगेशन में है, तो डेफिनेटली यहाँ पर रेजोनेंस होगा। तो कैसे रेजोनेंस होगा, ये पाई बॉन्ड यहाँ पर इधर कॉन्जुगेशन में आएगा तो ये पाई बॉन्ड यहाँ चला जाएगा। सिमिलरली ये पाई बॉन्ड यहाँ पर आया तो ये पाई बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। तो डेफिनेटली यहाँ पर जो हमसे कहा जा रहा है कॉन्जुगेटेड डाई कीटोन, तो डेफिनेटली यही जो कंपाउंड हमें दे रखा है यही कॉन्जुगेटेड डाई होगा। डी ऑप्शन की बात कर ले तो जरा डी में देखो, यहां पर भी कीटोन दे रखा है, यहां पर भी कीटोन दे रखा है, बट ये वाला कीटोन तो किसी की भी कॉन्जुगेशन में नहीं है, ये वाला कीटोन डेफिनेटली इसके कॉन्जुगेशन में है। मान रहे हैं कि ये वाला जो कीटोन है ये इसके कॉन्जुगेशन में है, बट ये वाला कीटोन इसके कॉन्जुगेशन में कहां पर है भाई, ये तो इसके कॉन्जुगेशन में है ही नहीं, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर अगर ऑप्शन वाइज अगर हम बात करें यहाँ पर तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यही इसका कॉन्जुगेटेड डाई, डाई कीटोन होगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करते हैं। आ, काफी बेहतरीन क्वेश्चन इसको हम कह सकते हैं। देखते हैं इसमें क्या दे रखा है। बेंजीन है, बेंजीन पर O C H three group लगा रखा है और एक सी एच टू के साथ बी आर लगा रखा है। उसका रिएक्शन हमें करना है सबसे पहले एन ए सी एन के साथ, उसके बाद ओ एच माइनस के साथ, देन साइक्लोहेक्सेनोन, याद रखिए साइक्लोहेक्सेनोन दे रखा है, मीन साइक्लिक कीटोन दे रखा है, ओके। और बाद में रिएक्शन करना है एच टू के साथ in the presence of nickel, और हमें बताना है मेजर प्रोडक्ट। हमें यहाँ पर ये फोर कंपाउंड गिवन है ए बी सी डी, बताना इसमें से सही आंसर क्या होगा। तो चलिए खैर इसमें स्टार्ट करते हैं कैसे क्वेश्चन होगा। तो देखिए बेसिकली इसमें है क्या, आ, यहां पर देख सकते हैं ये हमें मॉलिक्यूल दे रखा था, ठीक है। रिएक्शन हम करवा रहे हैं NaCN के साथ, तो NaCN हम देख सकते हैं कि NaCN का OCH3 से तो कोई रिएक्शन होता नहीं है, ठीक है ना। लेकिन चूंकि ये एलाइलिक ब्रोमाइड है, एलाइलिक ब्रोमाइड है और ये एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, तो देखिए यहाँ पर आ, इस केस में, हाँ एक सेकेंड, हाँ तो हम बात कर रहे थे कि ये जो Na प्लस और Cn माइनस है, तो Cn माइनस क्या है, एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है। तो ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल बेंजाइलिक कार्बन पर अटैक करके यहां से Br को रिप्लेस कर देगा, ठीक है। Br यहां से लीव हुआ तो CH2 से अटैच कौन हुआ, Cn, ठीक है, Cn ग्रुप यहां पर आया। अब उसके बाद का जो स्टेप दे रखा है वो है reaction with OH minus hydroxide ion. ये वो स्टेप है जिसने ये देखो, ये वाला स्टेप तो मैं मानता हूं कि सबने बना लिया होगा, ये स्टेप तो बिल्कुल सिंपल था, लेकिन ये वाला स्टेप जिसने सही बना दिया होगा उसका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही गया होगा, और जिसने यहां पर गड़बड़ कर दी होगी उसका पूरा क्वेश्चन चला गया होगा। अब देखिए क्या मिस्टेक हो सकती होगी।
कुछ बच्चों ने आई थिंक ऐसा सोचा होगा कि भी ओ एच माइनस है, सी एन है, सी पर डेल पॉजिटिव होगा, ये भी एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है, तो उन्होंने इसका कुछ अटैक करा दिया हो इसके ऊपर। बट एक्चुअल में यहाँ पर अगर हम ठीक से देखें तो आप देखेंगे कि ये जो कार्बन है इसके पास जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन एसिडिक हाइड्रोजन है। कैसे एसिडिक हाइड्रोजन है जरा देखिए, सी एच टू के एक तरफ कौन सा ग्रुप है, सी एन विड्रोइंग ग्रुप है भाई, और एक तरफ बेंजीन है। तो इन दोनों ग्रुप के कारण ये वाला जो एच होगा ये एच एसिडिक एच होगा। आई बात समझ में? तो होगा क्या, ये जो OH माइनस है ये यहां से H plus को एक्सटेंड करेगा और H2O के फॉर्म में ये लीव कर जाएगा। तो C पे चार्ज ये आएगा माइनस। अब देखिए फिर से देखिए, मैंने कहा था कि ये वाला H एसिडिक H होता है। अब एसिडिक कैसे हो रहा है इसको भी हम बात कर सकते हैं। कोई भी H एसिडिक कब होगा, जब उसका कॉन्जुगेट बेस स्टेबल हो। तो जरा ठीक से देखो, ये इसका कॉन्जुगेट बेस स्टेबल है, क्यों? क्योंकि ये माइनस चार्ज CN के साथ कॉन्जुगेशन में है, CN का स्ट्रॉन्ग माइनस एम इफेक्ट होता है, और ये माइनस चार्ज बेंजीन के साथ भी तो कॉन्जुगेशन में है, तो ये नेगेटिव चार्ज तो एक स्टेबल एनायन होगा भाई। और अगर ये स्टेबल एनायन है इसका मतलब ये वाला H एसिडिक H है, तो डेफिनेटली ये OH माइनस यहां से H प्लस को एक्सट्रैक्ट करेगा। क्लियर? चलिए माना C पर चार्ज आया माइनस। अब थर्ड हमें क्या मॉलिक्यूल दे रखा है, थर्ड हमें दे रखा है साइक्लोहेक्सेनोन। अब इसका अटैक इस पे करवाना है, तो ये तो इजी स्टेप हम कह सकते हैं। ये C पे चार्ज नेगेटिव है, कीटोन है, कीटोन में C पे चार्ज डेल प्लस, O पे चार्ज डेल माइनस। तो जब यहाँ न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है तो ये किस पर अटैक करेगा, इसके इस इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पर। कैसे? ये माइनस चार्ज C पर अटैक करके पाई बॉन्ड को यहाँ पे शिफ्ट करेगा, और इस स्टेप को हम बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन स्टेप। यस और नो? इट मींस इस कार्बन से ये वाली रिंग इस इस कार्बन के थ्रू कनेक्ट होगी। तो स्ट्रक्चर क्या बनेगा, देखिए ये वाला जो स्पीशीज था उसको हमने यहाँ पर एज इट इज ड्रॉ करा है, और इस वाले कार्बन से ये सी एच वाला कार्बन ये रहा, इस सी एच वाले कार्बन से कीटोन का कार्बन कनेक्ट हुआ है, और ओ पे चार्ज आएगा माइनस, ओ पे चार्ज आता है माइनस, और ये माइनस चार्ज सॉल्वेंट, सॉल्वेंट से क्या करेगा, सॉल्वेंट यहाँ पे कौन, वाटर, वाटर से H प्लस, H प्लस लेकर OH में ये कन्वर्ट हो जाता है। अगर आप ठीक से समझ रहे हैं तो आपको आइडिया होना चाहिए, आपने एक रिएक्शन पढ़ा होगा एल्डोल कंडेंसेशन, और एल्डोल कंडेंसेशन में हमने एक वो भी पढ़ा था नाइट्रो एल्डोल, और एक पढ़ा था साइनो एल्डोल। तो ठीक से देखो ये साइनो एल्डोल टाइप का रिएक्शन हो रहा है यहाँ पर। अरे बात समय साइनाइड ग्रुप है, हमने H निकाल कर एनायन बनाया, अटैक इस पे कराया, चलिए ठीक है, तो ये OH आया। अब ये तो बना। अब उसके बाद लास्ट स्टेप दे रखा है रिएक्शन विद H2 निकल। तो भाई H2 निकल है, हाइड्रोजनेशन करना है, तो देखिए यहाँ पर कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है।
एक तो बेंजीन है, ठीक है, एक यहाँ पर, अ, बेंजीन के अलावा ओ सी एच थ्री ईथर है, उसके बाद यहाँ पर ओ एच है और सी एन है। तो जरा बताइए H two nickel, H two nickel किस किस को रिड्यूस करता है? करने में तो बेंजीन को भी कर देता है, बेंजीन को भी रिड्यूस कर देता है। लेकिन एक चीज यहाँ पर आप देखिए, कई बार जो हमारे आंसर्स होते हैं ना वो क्वेश्चंस के अकॉर्डिंगली भी सेट होते हैं। देखिए हर ऑप्शन में आप देख रहे हैं बेंजीन को एज इट इज ड्रॉ कर रखा है, इसका मतलब हमें बेंजीन को रिड्यूस नहीं करना है, बेंजीन को एज इट इज रखना है। अरे बात समय तो यहां पर आप जरा देखिए, फिर से वही सॉल्यूशन लेकर आते हैं हम लोग जहां पर थे। ये देखिए, तो H2 निकल क्या करेगा, ये जो CN ग्रुप था इस CN ग्रुप को ये रिड्यूस कर देगा, और CN ग्रुप को रिड्यूस करेगा तो क्या बनाएगा, 1 डिग्री अमाइन, मीन्स ये वाला ग्रुप कन्वर्ट हो जाएगा CH2NH2 में, ये बना CH2 और NH2 में। तो ठीक से देखिए यही इसका फाइनल आंसर होगा, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बच्चों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है यहाँ पर, अ, पॉलीमर का ये क्वेश्चन है। Which of the following is an example of polyester. जब क्लास में ये टॉपिक पढ़ाते हैं तो बहुत कहते हैं कि इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ लो, हर साल इसमें से क्वेश्चन आ रहा है, और ये भी कहा जाता है कि इसमें से किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। कई बार कहा जाता है क्लास में भी कंडेंसेशन पॉलीमर याद करिएगा, एडिशन पॉलीमर याद करिएगा, कौन कौन से पॉलिएस्टर टाइप के होते हैं, कौन कौन से पॉलीअमाइड टाइप के पॉलीमर होते हैं, ये सब कहा जाता है। उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन आया इस बार, इजी क्वेश्चन है। पूछा हुआ है which of the following is an example of polyester. अब पॉलिएस्टर कौन कौन से होते हैं, हमें पता है पॉलिएस्टर, आ, जैसे एक तो हमें याद है कि डेक्रोन होता है, ग्लिप्टल भी होता है, ये सब पॉलिएस्टर ही तो हैं। और एक ये भी होता है P H B V, short form होती है इसकी पी एच बी वी, ये एनसीईआरटी में सेट दे रखा है, दिस इज, uh, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होता है ये, P H B V short form होती है इसकी। तो पहले चलो देखते हैं, अ, ऑप्शन ए से। ऑप्शन दे रखा ब्यूटाडाइन स्टायरीन कोपॉलीमर, तो भाई ये तो एक तरह से, अ, ब्यूटाडाइन भाई पॉलिएस्टर है, तो एक कंपाउंड के अंदर कार्बोक्सिलिक ग्रुप होना चाहिए, दूसरे अंदर हाइड्रोक्सी ग्रुप होना चाहिए। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं ब्यूटाडाइन में स्टायरीन में कहीं ऐसा कोई फंक्शनल ग्रुप ही प्रेजेंट नहीं है, तो ये तो पॉसिबिलिटी है ही नहीं। मेलामाइन पॉलीमर, मेलामाइन में भी ऐसा कोई ग्रुप फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होता ही नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। नियोप्रीन, ये तो ब्यूटाडाइन टाइप का पॉलीमर है, इसमें भी ऐसा कोई पॉलिएस्टर टाइप का ग्रुप नहीं होता है। सही आंसर इसका है वो है option D, that is poly beta hydroxy butyrate को बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरेट।
इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है PHBV, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होता है ये। तो देखिए स्ट्रक्चर इसका ये बना रखा है, this one is beta hydroxy butyric acid और ये है बीटा हाइड्रोक्सी वैलेरिक एसिड। जब इसका पॉलीमराइजेशन करते हैं तो इसका OH और इसका H मिलकर वाटर रिलीज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका कार्बोक्सिलिक ग्रुप और इसका हाइड्रोक्सी ग्रुप में जब कंडेंसेशन होगा, वाटर रिलीज होता है तो एस्टर ग्रुप बनता है। ये देखिए, ये एस्टर ग्रुप यहाँ पर बन रहा है, इसलिए इसको पॉलिएस्टर बोला हुआ है, ठीक है ना। तो ये नेम हो जाता है इसका poly beta hydroxy butyrate beta hydroxy valerate. तो उसका जो सही आंसर होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन दे रखा है इसके अंदर, आ, ये क्वेश्चन हम कह सकते हैं बायोमोलिक्यूल का क्वेश्चन है ये वाला, कार्बोहाइड्रेट का। दे रखा polysaccharide X on boiling with dilute H2SO4 at 393 Kelvin under 23 atmospheric pressure yield Y. Y on treatment with bromine water gives gluconic acid X, contains beta glycoside linkage only. Beta glycoside linkage only, compound X. Simple question है, सिंपल। अगर आपको हल्का सा भी आइडिया है इस टॉपिक का तो आप बड़े आराम से बना सकते हो। मतलब कुल मिलाकर हमें X बताना है, पॉलीसैकेराइड है। पॉलीसैकेराइड का मतलब पॉलीमर टाइप का स्टार्च है, सेल्यूलोस वगैरह भी हो सकता है। तो यहाँ पर इसमें बोला हुआ है कि X contains beta glycoside linkage. अगर आप इसी चीज को पकड़ लें ठीक से तो क्वेश्चन आपको यही हो गया। बिकॉज यहाँ पर देखिए स्टार्च, स्टार्च तो अल्फा, स्टार्च में कौन सा लिंकेज होता है, उसमें तो अल्फा ग्लाइकोसाइड लिंकेज होता है, ठीक है ना। अमाइलोज है, अमाइलोपैक्टिन है, इन सब में क्या लिंकेज होता है, इनमें तो अल्फा होता है भाई, बीटा तो खाली सेल्यूलोज में ही होता है। इन ऑप्शंस में अगर देखें तो सिर्फ सेल्यूलोज ही ऐसा पॉलीमर है जिसमें बीटा ग्लाइकोसाइड लिंकेज होता है, तो करेक्ट आंसर इसका सेल्यूलोज होगा, ठीक है। तो खैर ये तो आंसर नहीं होंगे, करेक्ट आंसर इसका ये होगा बी, सेल्यूलोज। तो चलिए अब जो क्वेश्चन हमें सीक्वेंस दे रखा है एक बार उसको डिस्कस कर लें क्या दे रखा है। तो देखिए इसमें पूछा हुआ है polysaccharide X on boiling with dilute H2SO4, मतलब हम सेल्यूलोज का पहले हाइड्रोलिसिस करें, हाइड्रोलिसिस करने के बाद फिर रिएक्शन हम किससे करें, ब्रोमीन वाटर से। तो चलो ठीक है, देखिए ये इसका सॉल्यूशन, सेल्यूलोज हमें दे रखा है, डाइल्यूट H2SO4 से इस टेम्परेचर पर हमने इसको हीट करा तो हमें मिलता है बी, बीटा ग्लाइको ग्लूकोपायरेनोस, ठीक है। तो बेसिकली ये है क्या, ग्लूकोज की तो फॉर्म है एक, ग्लूकोज की एक एनोमेरिक फॉर्म है ये वाली। और अगर इसको हम ओपन चेन कंपाउंड में कंसिडर करते हैं, ओपन चेन भी बना सकते हैं, साइक्लिक फॉर्म में लिखें या ओपन चेन फॉर्म में लिखें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक ही बात है। और जब ब्रोमीन वाटर से रिएक्शन हम करेंगे तो उस केस में क्या होगा, जो एल्डिहाइड ग्रुप होगा उस एल्डिहाइड ग्रुप का ऑक्सीडेशन हो जाता है ब्रोमीन वाटर से और ये सी डबल ओ एच ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है। इसको मैं जो कह रहा था, इसको हम चाहें तो ऐसे भी आ, बना सकते हैं। यहाँ पर ये हमने लिखा ओ एच एच, सॉरी, या आ, इसको हम ऐसे ही ले सकते हैं, एच ओ एच ये लिखा O H H, then H H O H O H and C H two O H, ठीक है, this is D glucose. Okay, और इस डी ग्लूकोज का जब हम ब्रोमीन वाटर से ऑक्सीडेशन करते हैं तो ब्रोमीन वाटर सिर्फ और सिर्फ एल्डिहाइड ग्रुप को ही ऑक्सीडाइज करता है, से बनाता है ग्लूकोनिक एसिड। तो इसका जो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा वो होगा सेल्यूलोस, और ऑप्शन ये हो जाएगा बी ऑप्शन। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन दे रखा है which of the following is not a broad spectrum antibiotic. Set question है तो फैक्ट बेसिस पर है, जिसने एनसीईआरटी पढ़ी होगी और जिसने पर्टिकुलर ये टॉपिक पढ़ा होगा उसको ये क्वेश्चन आता होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है पेनिसिलिन जी। यही ऐसे एंटीबायोटिक है जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक नहीं होता है। बाकी ये जो तीनों हैं ये सब तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option D.
Question number 20, during the qualitative analysis of salt with cation Y plus, addition of reagent X to alkaline solution of the salt give a bright red precipitate the reagent X and the cation Y plus 2 present respectively. ये Ni plus two का बहुत ही फेमस टेस्ट है। Ni plus two में अल्कलाइन मीडियम में DMG डाल दो तो Ni DMG का हॉल ट्वाइस, इसका रेड कलर का ब्राइट रेड या रोजी रेड कलर का प्रेसिपिटेट बनता है। तो ये इसमें जो बाई टू प्लस होगा वो तो क्या होगा एन आई प्लस टू, और जो आपने एक्स डाला है वो क्या होगा DMG, तो dimethyl glyoxime and N I plus two होगा। इसका कलर बुकों में रोजी रेड लिखा रहता है, इन्होंने ब्राइट रेड बोला है इसको। ये कॉम्प्लेक्स बनता है इसका एल्कलाइन मीडियम में।
Atoms of element X form HCP। देखो एचसीपी बना रहे हैं, एक बात बताओ, एचसीपी का फॉर्मेशन कर रहे हैं कौन? एक्स। एचसीपी में ओवरऑल नंबर ऑफ एटम कितने आते हैं? नंबर ऑफ एटम वो सिक्स आते हैं, पता होगा शायद आपको, ठीक है ना। सिक्स कहां कहां पे होते हैं, ठीक है ना, ठीक है ना। जो ट्वेल्व यहां पर अपने पास आते हैं ना, ट्वेल्व एज जो आते हैं ना, edge twelve corner, sorry twelve corner जो आते हैं ना, उस पर ओवरऑल कितने मिलते हैं अपने पास? जो मिलेंगे one by six, twelve corner है, one by six into twelve is equal to two atom वहां पे मिलेंगे, ठीक है ना। और टू आते हैं फेस, फेस पर कितना मिलेगा? One by two into two से आपके पास कितना आएगा? वन। और आपके पास आते हैं थ्री आते हैं, वो आते हैं एट इनसाइड, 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 मतलब जो आपके पास यूनिट सेल है उसके अंदर आते हैं, तो थ्री यहां से आ जाएंगे। टोटल मिला करके आप देख सकते हैं टू यहां से मिला, वन यहां से मिला और यहां से थ्री मिला, टोटल मिला करके सिक्स मिलते हैं। तो आपके पास एक्स के नंबर कितना आ गया? सिक्स आ गया। अगला क्वेश्चन क्या, आगे देखो क्या है, those element Y, Y element जो है ना, यहां पर वाई कहां पर है? Two third, two third of tetrahedral void पर है, वाइड वाई एलिमेंट। तो एक बात बताओ, इसमें नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वाइड कितनी होती है ये पता होगा, two into number of atom, और नंबर ऑफ एटम कितना आ रहा है ओवरऑल आप देख सकते हैं यहां से सिक्स आ रहा है, तो ट्वेल्व होगी। तो नंबर ऑफ वाई एलिमेंट निकाल सकते हैं, टू थर्ड है ना, तो two third into twelve tetrahedral void, तो आप बताएं कितना आ रहा है, यहां से एट आ जाएगा। तो इसका फॉर्मूला बन के आ रहा है, बताओ। आप कहोगे सर फॉर्मूला बड़ा आसान है बनाना, कैसे? देखो यहां पर, यहां से फॉर्मूला बन जाएगा अपने पास एक्स सिक्स वाई एट, ठीक है ना। तो एक बात बताओ, यहां से आपको परसेंटेज निकालना है ना, परसेंटेज ऑफ क्या निकालना है, percentage of element in lattice, percentage of X, ठीक है ना। तो क्या करेंगे, Number of atom of X कितना है, 6, टोटल नंबर ऑफ एटम कितना है, 14, कर देंगे मल्टीप्लाई 100 से, परसेंटेज आ जाएगा। ठीक है, देखो कैसे है सॉल्यूशन, देखो आप इसका, देखो एचसीपी लेटिस है, एक मिनट, ये है अपने पास एचसीपी लेटिस है, एक्स एटम है, 6 मिला, मैंने आपको बताया था कहाँ कहाँ पे, 2 तो मिला कहाँ से, कॉर्नर, 1 कहाँ से, फेस, और 3 कहाँ से है, बॉडी सेंटर, बॉडी सेंटर मतलब इनसाइड द बॉडी। ठीक है, तो यहां से आपके पास टेट्राहेड्रल वाइड कहां पर है, वाई एटम्स के लिए, तो नंबर ऑफ वाई एटम्स आपने निकाल लिया, two by third into twelve is equal to eight आ गया। परसेंटेज ऑफ एलिमेंट निकालना है, बड़ा आसान है, number of X atom upon total number of atoms, total कितना आ रहा है भाई, सोल्व कर लिया आपने, ये आ गया 14, तो आपके पास ये आंसर आ रहा है 43%। देखो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, ये है आपके पास ओजोन के लिए बोल रखा है इसने, 50% डिसोसिएट हो रहा है, standard Gibbs free energy change, temperature दे रखा है आपको एट दिस टेम्परेचर, कहां पर टेम्परेचर अपन को दे रखा है, free energy change at this temperature 300 kelvin है ना स्टार्टिंग में, अब प्रेशर दे रखा है 1 एटीएम और ये आंसर निकालना है। तो आपको पता लग गया होगा कि फ्री एनर्जी चेंज की बात कर रहा है, तो ये थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है, थर्मो। ठीक है, अब क्या करें, यहां पर कैसे निकालें, तो एक काम कर सकते हैं अपन, सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहां से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के निकालना पड़ेगा। के निकाल करके फिर क्या करेंगे, delta G is equal to minus, delta G is equal to minus R T L N K लगा देंगे, तो यहां से डेल्टा जी की वैल्यू अपन को मिल सकती है। अब आपको सर आपको कैसे पता चला, क्यों? क्योंकि यहां पर इसने दे रखा है ओजोन इज 50% डिसोसिएटेड, तो 50% डिसोसिएटेड है तो कहीं ना कहीं इनके बीच में इक्विलिब्रियम आएगा, तो इक्विलिब्रियम से क्या आ जाएगा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के निकाल लेंगे और यहां पर वैल्यू पुट करेंगे और डेल्टा जी यहां से सोल्व करके निकालेंगे। देखो कैसे किया, ये है देखो, इसको बैलेंस इक्वेशन तो आपको लिखना जरूरी है, ये तो पता ही होगा आपको। T बराबर जीरो, इनिशियल मोल कितना है बताओ, 1 मोल ले लिया आपने इसका, और प्रोडक्ट ओजोन जो है आपके पास रिएक्टेंट उसका तो 1 मोल लिया है, प्रोडक्ट जो है आपके पास उसके इनिशियल में कितना है, 0 है।
तो जब इक्विलिब्रियम मोल आपको मिलेगा तो 50% डिसोसिएट हो रहा है, तो एक बात बताओ अल्फा की वैल्यू कितनी आई, 0.5, 1 में से कितना रिएक्शन करेगा, 0.5, ये कितना बनेगा, देखो यहां से कितना बनेगा, आप देख सकते हो यहां से, जब इसका 1 मोल, इसका 2 मोल रिएक्शन करता है तो 3 बनेगा। ऐसा देखो 2 मोल O2 जब रिएक्शन, 2 मोल O3 है, सॉरी 2 मोल O3 जब रिएक्शन करेगा ओजोन का, O3 है, तो आपके पास क्या बन रहा है, 3 मोल O2 बन रहा है, ठीक है ना। तो एक बात बताओ, 1 मोल O2 जब रिएक्शन करेगा तो आपके पास कितना बनेगा, यहां से 2 मोल्स है ना O2 का, O3 का, ठीक है, तो यहां से कितना बनेगा, 3/2 मोल किसका बना, O2 का, O2 है बेटा ये, ठीक है। अब उसी तरीके से आपके पास कितना मोल है रिएक्शन करने के लिए, आप कहोगे सर 0.5 मोल रिएक्शन कर रहा है, किसका, O2 का, तो ये 3/2 इंटू 0.5, तो आपके पास 0.75 मोल आ जाएगा। किसका आ गया, 0.75 मोल है, किसका, जो आपके पास प्रोडक्ट है O2 का। तो एक बात बताओ, ये 0.75 मोल आपको पता लग गया होगा कैसे आया। फाइनल मोल्स, टोटल मोल्स निकाल लेंगे कैसे, आपके पास रिमेनिंग मोल कितना है 0.5, बनने वाले मोल कितने हैं 0.75, दोनों को ऐड किया तो आपके पास फाइनल टोटल मोल आपको ये मिल गया। पी टोटल कितना है, क्वेश्चन में दे रखा है 1 ATM, ठीक है। अच्छा, पार्शियल प्रेशर कैसे निकालेंगे, Mole fraction into total pressure, ठीक है ना। अच्छा, मोल फ्रैक्शन कैसे निकालेंगे, जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालना चाह रहे हैं उसके मोल्स अपॉन टोटल मोल, ठीक है। और फिर आप क्या निकाल सकते हैं, यहां से पार्शियल प्रेशर निकाल सकते हैं टोटल प्रेशर से मल्टीप्लाई करके। तो एक बात बताओ, केपी is equal to, ये तो बात आपको पता लग ही गया होगा, इसका कोफिशिएंट ऑक्सीजन का कितना है, 3 है, तो यहाँ पर partial pressure of O2 product जो है उसकी पावर कितनी आएगी, 3, और यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑफ O3 है जो रिएक्टेंट है उसकी पावर कितनी आएगी, 2। बताओ इसके मोल्स कितने हैं, आप कहोगे सर 0.75, टोटल मोल्स कितने हैं 1.25, प्रेशर कितना है 1, पावर कितनी आ गई 3, और यहाँ पर O3 जो है आपके पास उसके 0.5 मोल है और इसके टोटल मोल जो है इक्विलिब्रियम पे 1.25, टोटल प्रेशर 1 ATM मान लिया। तो यहां से आप केपी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, थोड़ी सी कैलकुलेशन है, ठीक है ना। केपी निकालेंगे आ जाएगा अपने पास, ठीक है। अब केपी आ गया तो हमें पता है कि delta G is equal to minus R T L N KP होता है। क्या होता है, ठीक है। तो यहां पर डेल्टा जी minus R T. अब देखो आर की वैल्यू अपन को क्वेश्चन में दे रखी है कि क्या पुट करनी है, 8.3 पुट करनी है। टी आपको टेम्परेचर कितना गिवन है, 300, और यहां पर एल एन के पी, के पी की जगह पर आपने ये वाली वैल्यू पुट कर दी। जब आप इसको सोल्व करेंगे ना तो आपके पास, अब पता है सोचने वाली बात क्या है, एल एन 1.35 की वैल्यू आपको दे रखी है, क्वेश्चन में गिवन है, तो कोई बात नहीं, आप सोल्व कर सकते थे और आंसर निकाल सकते थे। तो ये थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है, गिब्स फ्री एनर्जी से रिलेटेड है। थोड़ा सा इसके अंदर केमिकल इक्विलिब्रियम भी यूज हो रहा है, जो आपको पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में कैलकुलेट करना है। ठीक है, इस क्वेश्चन को अपन क्या मान सकते हैं, मॉडरेट क्वेश्चन मान सकते हैं। ठीक है बेटा, नेक्स्ट जो अपने पास क्वेश्चन है वो है osmotic pressure of blood. Blood का ऑस्मोटिक प्रेशर दे रखा है और टेम्परेचर भी आपको गिवन है। Inject glucose to a patient, ठीक है ना, आइसोटोनिक है देखो ब्लड, कंसंट्रेशन ऑफ ग्लूकोज आपको निकालना है ग्राम पर लीटर में। क्या कर सकते हैं अपन, एक बात बताओ, ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, मतलब ये आपके पास लिक्विड सॉल्यूशन का क्वेश्चन है और यहां पर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी से रिलेटेड है। ठीक, चलो तो यहां पर अपने को क्या दिया है, टेम्परेचर गिवन है 300 केल्विन, प्रेशर जो आपको पास ऑस्मोटिक प्रेशर पाई की वैल्यू आपको गिवन है 7.47, ठीक है ना। ग्लूकोज का गिवन है तो ग्लूकोज का मोलिकुलर वेट निकाल सकते हैं, कितना आएगा, 180 आएगा। ग्लूकोज का फॉर्मूला तो सभी को पता ही होगा, C six H twelve O six. उसके बाद में क्या करेंगे, यहां पर pi is equal to I C R T लगा सकते हैं। अच्छा एक बात बताएं, ग्लूकोज जो है ना नॉन इलेक्ट्रोलाइट है और आई की वैल्यू कितनी होती है इसके लिए, 1 होती है। तो यहां से आप क्या निकाल सकते हैं, सी निकाल सकते हैं, सी निकाल सकते हैं आप यहां से, लेकिन सी जो आएगी वो मोल पर लीटर में आएगी, मोल पर लीटर में आएगी, उसको अपन किस में कन्वर्ट करेंगे, ग्राम पर लीटर में कन्वर्ट करेंगे। देखो कैसे, आपको पता लग गया, pi is equal to I C R T लगाएंगे और आंसर निकालेंगे। लगाया, ठीक है, यहां पर देखें आप, तो पाई की वैल्यू है अपने पास, आई वन है नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए, सी आपके पास मोल पर लीटर में आएगी और आर की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे रखी है, टेम्परेचर है ही अपने पास, तो सी आपके पास आ गया मोल पर लीटर में। अब कंसंट्रेशन आपको किस में निकालनी है, ग्राम पर लीटर में निकालनी है ना, तो क्या करेंगे, जो आपके पास मोल पर लीटर है उसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, मोलिकुलर वेट से। ठीक है, तो आपके पास कितना आ जाएगा 54, और आंसर भी अपने पास 54 ही है।
तो अगला जो क्वेश्चन है जो आपके सामने है वो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो the cell potential of following cell, आपको एक सेल दे रखा है, उसका रिप्रेजेंटेशन आपको दे रखा है जिसका सेल पोटेंशियल आपको गिवन है, ठीक है ना, 298 केल्विन पर। पीएच निकालनी है आपको सॉल्यूशन की, तो कैसे करें? पीएच निकालने के लिए सर क्या कर सकते हैं हम? सबसे पहले एक काम करना है आपको, जब भी ऐसा क्वेश्चन होना तो सबसे पहले क्या करेंगे, इक्वेशन लिखेंगे। इक्वेशन क्या आएगी, एनोड और कैथोड वाली रिएक्शन लिखेंगे। एनोड पर क्या होगा, 8 एनोड, ठीक है ना। एनोड पर आपको पता है ये आगे वाला जो सेल होता है ना, सोल्ट ब्रिज के आगे वाले, ये है आपके पास एनोडिक रिएक्शन, एनोड, ठीक है। क्या हो रहा है, H2 जो है 2H प्लस में कन्वर्ट हो रहा है, 8 कैथोड। अच्छा 2H प्लस में कन्वर्ट हो रहा है तो डेफिनेटली ये 2 इलेक्ट्रॉन भी लूज कर रहा होगा। कैथोड पर क्या होगा, यहां पर आप देखेंगे कैथोड पर ये वाला सेल है, इधर वाला पीछे वाला कैथोडिक सेल को सॉल्ट ब्रिज के राइट हैंड साइड में लिखा जाता है। तो यहां पर Cu प्लस टू है, ये किस में जा रहा है, 2 इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और Cu में जाएगा। ओवरऑल रिएक्शन लिख सकते हैं अपन, क्या आएगा, H2 plus Cu plus two और आपके पास two H plus plus Cu बन जाएगा आपके पास सॉलिड में, सॉलिड स्टेट में। यहां से आप सबसे पहले क्या निकालेंगे, ई नोड सेल निकालेंगे। सबसे पहला काम ई नोड सेल कैसे निकालेंगे, ई नोड सेल निकालने के लिए कैथोड और एनोड का पता होना चाहिए आपको। तो E node cathode minus E node anode, E node cell निकाल लेंगे। उसके बाद में नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई करेंगे इसके ऊपर। नर्न्स्ट इक्वेशन क्या होगी, यहां पर E cell is equal to minus is equal to E node cell minus यहां पर 0.06 अपॉन एन के, ये वाली चीज अप्लाई करेंगे ना तो आपके पास यहां से पीएच निकल जाएगी। चलो किस तरीके से देखो सॉल्यूशन, आपको पता लग गया होगा कि करना क्या है।
ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना था, यहां से ई नोड सेल लगाना था और यहां पर ई नोड की वैल्यू निकालनी थी। फिर बाद में ई सेल आपको गिवन है, ई नोड सेल है, तो यहां से आप प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट करके यहां से पीएच कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो कैसे, ये है आपके पास एनोड वाली रिएक्शन, क्या है आपके पास, देखो यहाँ पे ये एनोड वाली रिएक्शन है और ये कैथोड वाली, दोनों को ऐड कर दिया, ओवरऑल रिएक्शन आ गई। अब क्या करना है, ई नोड सेल निकालना है, तो क्या कर दिया, कैथोड माइनस एनोड का क्या है, रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है ना, या फिर आप इसको इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी बोल सकते हैं। आपको पता है जो आपके पास रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू होती है ना, वो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की क्या होती है, बराबर। तो ये आ जाएगा। अब देखो यहां पर ई सेल अपने को गिवन है, ई नोड सेल आपने यहां से कैलकुलेट कर लिया, तो यहां पे क्या है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या है, H प्लस आयन और सी यू एस, एस का एक्टिव मास तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो इसको लिखा ही नहीं। उसी तरीके से यहां पर एच जी का प्रेशर कितना ले लेंगे, वन ए टी एम, और उसके बाद में आपके पास रिएक्टेंट साइड पे C U plus two ions की कंसंट्रेशन आपको गिवन है। अब क्या है, यहां पर आप देखें, ये रख दिया आपने, ये आपने कैलकुलेट कर लिया था ई नोड सेल, ठीक है ना, zero point zero six number of electron जो ट्रांसफर हो रहे हैं वो कितने हो रहे हैं, टू हो रहे हैं, तो यहाँ पर आपने इसको टू से डिवाइड किया, आपके पास ये आया, ठीक है, माइनस लोग ले लेंगे इसका, ठीक है, सोल्व किया तो ये आ जाएगा। अच्छा एक बात सोचने वाली बात है यहाँ पर, क्या यहाँ पर, यहाँ पर ये माइनस है, यहाँ पर माइनस है, ठीक है ना, थोड़ा सा दिक्कत है इसमें, मतलब प्रिंटिंग में, टाइपिंग में। तो यहाँ पर अब आप इसको सोल्व करेंगे, माइनस लोग जो है आप इसको क्या लिख सकते हैं, पीएच लिख सकते हैं, और ये टू आगे चला जाएगा, ठीक है ना। तो two minus log H plus को आपने क्या लिख दिया, पीएच लिख दिया, तो टू पीएच आ जाएगा। मतलब minus log of H plus को क्या लिख दिया आपने, पीएच लिख दिया। तो आपके पास क्या आएगा, टू पीएच आ जाएगा। उसके बाद में लॉग प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट जो है ना, तो प्रोडक्ट आपके पास इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। ये मुझे लगता है ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहां पर आप देखें, ये अपने को सोल्व करेंगे तो आप यहां से क्या निकाल सकते हैं, इसकी पीएच निकाल सकते हैं।
मेन चीज ये क्वेश्चन आप इसको टफ बोल सकते हैं, डिफिकल्ट बोल सकते हैं, आपका आईक्यू लेवल चेक करने वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना, कि आपने कितना समझा हुआ है, ठीक है। और वैसे इलेक्ट्रो वाले जो क्वेश्चन आते हैं वो अच्छे आते हैं। तो आपने क्या किया, सबसे पहले रिएक्शन लिखा, रिएक्शन लिख करके ई नोट सेल की वैल्यू कैलकुलेट करी, ई नोट सेल की वैल्यू कैलकुलेट करके नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई करी और आपने थोड़ी सी इसके अंदर कैलकुलेशन करी और कैलकुलेशन करने के बाद में आंसर नियरेस्ट इंटीजर में कितना जाएगा, 5। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अपने पास, the rate constant for decomposition of acetaldehyde have और टेम्परेचर रेंज, टेम्परेचर रेंज दे रखा है भाई अपने को, ठीक है ना। The data has been analysis plotted, analysis क्या है, L N K versus ten S C power three divided by T, graph आपको गिवन है। वैल्यू ऑफ एक्टिवेशन एनर्जी आपको क्या निकालनी है इसके लिए। तो एक बात बताओ, इस ग्राफ देख को देखो आप, ठीक है ना, तो ग्राफ को देखा तो आपको लग रहा होगा कि ये एक्टिवेशन एनर्जी वाला ग्राफ है, ठीक है। तो क्या करेंगे यहाँ पे, एक्टिवेशन एनर्जी वाला ग्राफ है तो अपन क्या है यहाँ पर आरएनएस इक्वेशन को याद करो, K is equal to A E A upon R T, ठीक है। तो यहां पर इसका क्या ले लेंगे, L N K is equal to L N A, ठीक है ना, minus E A upon R T लिखा जा सकता है, ठीक है ना। तो यहां से एक बात बताओ, यहां पर आप क्या लिख सकते हैं, ये है ना, तो यहां से क्या निकाल लेंगे, y is equal to C minus M X से क्या कर देंगे, कंपैरिजन कर देंगे, और यहाँ पर m की वैल्यू अपन को मैग्नीट्यूड आपको क्या दे रखा है, स्लोप दे रखा है, और यहाँ से वैल्यू कैलकुलेट आप एक्टिवेशन एनर्जी की कर सकते हैं। देखो कैसे, क्या आपको बात समझ में आ गई होगी। आपको स्लोप दे रखा है, इसके बीच में ग्राफ दे रखा है ये वाला, तो आप आरएनएस इक्वेशन से ये वाला क्वेश्चन आप सोल्व कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर और एक्टिवेशन एनर्जी का जो रिलेशन देता है वो कौन देता है, आरएनएस इक्वेशन देता है। देखो ये है आपके पास, पहले ये लिखा, ठीक है, ये। अब देखो यहां पर आपके पास ये है, तो ऊपर भी थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया और नीचे भी कर दिया, तो थाउजेंड अपॉन टी कर दिया आपने, जो कि आपको किस पे लेना है बताओ, एक्स एक्सिस पे। ये किस पे लेना है, वाई एक्सिस पे, ठीक है। तो इससे आप कंपैरिजन कर सकते हैं, ये वाई एक्सिस पे ये सी की वैल्यू है और ये आप एम की वैल्यू मान सकते हैं, प्लस ले लिया आपने यहाँ पर, ये एम की वैल्यू है, ये एक्स है। तो स्लोप आपको जो है आपके पास ये आ जाएगा, क्या आया, E A upon one thousand R आ गया, जिसको आप कितना लिख सकते हैं, माइनस एटीन पॉइंट फाइव। तो यहाँ से आप इसको सोल्व करके ई ए की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, eighteen point five into thousand multiply किया और आपके पास एक किलो जूल पर मोल में आंसर आ जाएगा, जिसको नियरेस्ट इंटीजर में क्या लिखेंगे, 154। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर आपको क्या दे रखा था, टी और वर्सेज एल एन के में ग्राफ दे रखा था, तो आर एन एस इक्वेशन अप्लाई करके आंसर निकालना था। आप इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मॉडरेट क्वेश्चन आप इसको बोल सकते हो, थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है और सोचने लायक क्वेश्चन है, ठीक है।
The difference in oxidation state of chromium in chromate and dichromate. Chromate C R O four two minus, chromium का ऑक्सीडेशन प्लस सिक्स, और dichromate C R two O seven two minus, chromium का ऑक्सीडेशन सिक्स, दोनों में डिफरेंस जीरो आएगा, तो जीरो डिफरेंस होगा ऑक्सीडेशन स्टेट में। ये देख लो, C R O four two minus oxidation number plus six आ जाएगा और डाइक्रोमेट में भी प्लस सिक्स आएगा, डिफरेंस जीरो आ जाएगा। द कोबाल्ट कार्बोनाइल कॉम्प्लेक्स है, सी ओ टू सी ओ का whole at number of C O C O bond is X है और and terminal C O ligand is Y है, तो इसमें सी ओ सी ओ के बीच में एक बॉन्ड बनेगा तो एक्स की वैल्यू वन, और दो ब्रिज सी ओ होंगे और तीन तीन दोनों सी ओ पर क्या होंगे, टर्मिनल कार्बोनाइल ग्रुप होंगे, तो टोटल वाई की वैल्यू सिक्स होगी, एक्स प्लस वाई की वैल्यू सेवन होगी। ये इस कंपाउंड का स्ट्रक्चर है। सी ओ सी ओ बॉन्ड कितने हो गए ये वन, तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई वन, और टर्मिनल ये कार्बोनाइल ग्रुप हो गए कितने इसमें सिक्स, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या होगी सेवन, इसका आंसर होगा सेवन।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, A zero point one double six gram sample of organic compound was digested with concentration H two S O four की गिवन है, देन डिस्टिलेट विद एन ए ओ एच। पहले आपने किसके साथ रिएक्शन कराई, ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है ना उसकी रिएक्शन कराई आपने एच टू एस ओ फोर के साथ, ठीक है ना। अब ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो नाइट्रोजन है ना जो भी नाइट्रोजन था, ठीक है ना, उस नाइट्रोजन को आपने अमोनिया में कन्वर्ट कर दिया और वो अमोनिया H2SO4 के साथ रिएक्शन करेगा। अमोनिया H2SO4 के साथ रिएक्शन करेगा तो बचा हुआ जो रिमेनिंग H2SO4 है वो H2SO4 है वो NaOH के साथ रिएक्शन करेगा। तो NaOH के साथ रिएक्शन करेगा, ठीक है, तो यहां पर आपको क्या निकालनी है, किसमें, ऑर्गेनिक कंपाउंड में। क्या कंसेप्ट हो सकता है इसका, ठीक है ना। ये है आपके पास जेल्डाल प्रोसेस का क्वेश्चन है, जेल्डाल मेथड, जो percentage of nitrogen compound calculate करने में यूज होती है। सबसे पहले क्या करेंगे, जो टोटल H2SO4 है ना उसके इक्विवेलेंट निकालेंगे। मतलब H2SO4 जो है ना आपके पास H2SO4, ठीक है ना, वो किसके साथ रिएक्शन करेगा, किससे न्यूट्रलाइज होगा, NaOH प्लस NH3, और NH3 को H2O के अंदर आप क्या लिख सकते हैं बताओ, NH4OH, क्या लिखा जा सकता है इसको, NH4OH, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे, न्यूट्रलाइजेशन के लिए इक्विवेलेंट की रिक्वायरमेंट होती है। अब एक बात बताओ, यहां पर आपको ml में गिवन है तो यहां से मिली इक्विवेलेंट निकालेंगे, H2SO4 के मिली इक्विवेलेंट निकाल लेंगे और इसके भी मिली इक्विवेलेंट निकाल लेंगे। और मिली इक्विवेलेंट निकालने के लिए आप क्या करेंगे बताओ, normality into volume in ml ले लेंगे, ठीक है ना। अब इसके जो मिली इक्विवेलेंट है H2SO4 के, वो NaOH के साथ भी रिएक्शन करेंगे और NH3 के साथ भी रिएक्शन करेंगे। तो एक बात बताओ, आपको क्या गिवन है, 50 ml गिवन है H2SO4 का और उसकी नॉर्मलिटी गिवन है, इसकी मिली इक्विवेलेंट निकाल लेंगे, ठीक है, कितना आएगा, 50 इंटू जीरो पॉइंट फाइव, तो ये 25 आएगा भाई, 25 मिली इक्विवेलेंट। और उसकी इन दोनों के साथ रिएक्शन कराएंगे तो दोनों के साथ ये भी बेसिक है और ये भी बेसिक है, दोनों के साथ रिएक्शन कराएंगे तो इसका 30 एम एल गिवन है और 0.25, तो 30 इंटू जीरो पॉइंट टू फाइव से ये आएगा 7.5 मिली इक्विवेलेंट। और इसका भी मिली इक्विवेलेंट बाद में इन दोनों में से जो आपके पास है इसको कैलकुलेट करेंगे और इसके मिली इक्विवेलेंट आपको मिल जाएंगे और उससे मास ऑफ नाइट्रोजन निकाल लेंगे और मास परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे। देखो कैसे समझना आया आपको, मतलब H two S O four N A O H के साथ भी रिएक्शन कर रहा है और N H four O H के साथ भी रिएक्शन कर रहा है। पहले H two S O four के जो टोटल इक्विवेलेंट है उसमें से आप एन ए ओ एच का माइनस करेंगे तो एन एच फोर ओ एच का आ जाएगा। इसके जितने मिली इक्विवेलेंट होंगे उतने ही आप यहां से नाइट्रोजन का मास कैलकुलेट कर सकते हो और मास परसेंटेज निकाल सकते हो। देखो आपके पास क्या आंसर है इसका।
मिली इक्विवेलेंट निकाला सबसे पहले, देखो milli equivalent initial H two S O four total, ठीक है ना, कितना आया 25। बात समझ में आ गई? मैंने आपको बताया था ना, दो के साथ रिएक्शन कर रहा है, NaOH के साथ भी और NH3 के साथ भी। NH3 किस फॉर्म में? NH4OH की फॉर्म में। मिली इक्विवेलेंट ऑफ NaOH निकाल लिया, कैसे? Volume into normality, 7.5 milli equivalent मिला। किसका? NaOH का। मतलब NaOH का 7.5 मिली इक्विवेलेंट H2SO4 के साथ कंबाइन होगा और आपके पास 17.5 मिली इक्विवेलेंट बचेगा रिमेनिंग, ठीक है। अब 17.5 मिली इक्विवेलेंट जो है H2SO4 का, वो NH4OH के साथ कंबाइन होगा, तो मास ऑफ नाइट्रोजन आप यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं, कितना आएगा? मिली इक्विवेलेंट कितना आ रहा है? 17.5, तो इक्विवेलेंट कितना आएगा? 17.5 इंटू थ्री, और इसको आपने मल्टीप्लाई कर दिया 14 से, तो आपके पास मास ऑफ नाइट्रोजन आपको मिल जाएगा, ठीक है। मास परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन आप इसको सोल्व करोगे ना बेटा, तो नाइट्रोजन का मास परसेंटेज आपको इतना मिल रहा है। आपको नहीं लग रहा है ये तो आपको मोर देन 100% है, ठीक है ना। तो आपको पता है ये क्वेश्चन बोनस जाना चाहिए, ठीक है ना, बोनस जाना चाहिए। क्यों जाना चाहिए? Percentage of nitrogen in given compound is obtain, इतना मिल रहा है, it is not possible more than 100, ठीक है ना। तो ये वाला क्वेश्चन अपने अकॉर्डिंग जो आपको डाटा इसमें गिवन है ना, एनटीए ने जो डाटा दिए है ना, उसके अकॉर्डिंग ये वाला क्वेश्चन बोनस जाना चाहिए। क्लियर है? ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इंटीजर का ये क्वेश्चन है सेक्शन बी का। Number of electrophilic centres in the given compound is, simple question है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। बस इसमें एक चीज ध्यान रखने की थी, इस मॉलिक्यूल में हमको बताना है total number of electrophilic centre कितने होंगे। आंसर होगा 3। कौन कौन से कार्बन इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होंगे? तो देखिए एक तो सी डबल बॉन्ड ओ है, ये दिस इज कार्बन कार्बन, ये तो कायरल सेंटर होता ही है, ये तो हमको पता ही सी। उसके अलावा ये वाला जो कार्बन है, ये कार्बन भी इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होता है। Reason just because of resonance.
ये वाला डबल बॉन्ड इस पाई बॉन्ड के साथ कॉन्जुगेशन में है, कॉन्जुगेशन में है तो रेजोनेंस तो होगा। रेजोनेंस कैसे होगा जरा समझिए। ये पाई बॉन्ड यहां शिफ्ट होगा तो ये पाई बॉन्ड यहां पर आएगा, ये पाई बॉन्ड यहां पर आया तो इस सी पे चार्ज क्या हो जाएगा, डेल पॉजिटिव। तो जैसे ही इस सी पर डेल पॉजिटिव आया तो कहने का मतलब ये कार्बन भी तो एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर के जैसे ही मीन्स बिहेव करेगा। और ये चीज तो हम पढ़ते हैं ग्रिग्नार्ड में, पढ़ा हुआ तुम लोगों ने ग्रिग्नार्ड में, hard electrophile and soft electrophile. तो ये, ये वाला तो होता है हार्ड इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर और ये वाला होता है सॉफ्ट इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर। खैर हमसे यहाँ पर कोई हार्ड या सॉफ्ट की बात नहीं कि करी जा रही है, हमसे तो बस ये कहा जा रहा है कि कितने इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर हैं। तो एक ये वाला है, एक ये भी होगा, और एक सी एन, सी एन में कार्बन से कनेक्ट नाइट्रोजन है विच इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो यहां पर ये वाला कार्बन भी एक कायरल सेंटर होगा। तो टोटल कायरल सेंटर, एक तो ये कार्बन आया, एक ये कार्बन और एक ये वाला कार्बन भी, तो टोटल आंसर इसका हो जाएगा थ्री। तो देखिए इसका जो सॉल्यूशन यहाँ पर है वो ये रहा, एक कायरल सेंटर ये वाला, एक ये और एक ये वाला, तो टोटल आंसर इसका होगा थ्री। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इंटीजर कैटेगरी का। दे रखा है the major product A of the following given reaction has sp2 hybridized carbon atom. Molecule हमें दे रखा है 2,7 डाईमिथाइल 2,6 ऑक्टाडाइइन की रिएक्शन हमें कराना है H plus से, और पूछा है मेजर प्रोडक्ट A क्या होगा। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लें, जरा देखिए स्ट्रक्चर क्या होगा। देखिए सबसे हमें, हमें दे रखा है two seven, two comma seven dimethyl. जब किसी कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम गिवन हो तो सबसे पहले अगर उसका हमें स्ट्रक्चर बनाना हो तो क्या ड्रॉ करते हैं, उसका रूट वर्ड। तो रूट वर्ड यहां पर दे रखा है ऑक्टा, ऑक्टा का मतलब कितना हो गया, आठ कार्बन का चेन, ठीक है। ये हमने यहां पर आठ कार्बन का पहले चेन बना दिया, हो गए आठ कार्बन। नंबरिंग लेफ्ट से हमने कंसिडर कर ली, मान लिया। अब दे रखा टू कॉमा सेवन डाई मिथाइल, तो ये नंबर टू पर एक मिथाइल लगा दिया। एक मिथाइल कहां पर है, सेवन नंबर पर भी है, तो one two three four five six and seven, seven पर एक मिथाइल हमने ये और लगा दिया, ठीक है। Two seven di methyl complete, then two comma six octadiene, it means there are two double bond, एक का पोजीशन टू, एक का पोजीशन सिक्स, तो टू का मतलब बिटवीन टू एंड थ्री, टू का मतलब क्या है बिटवीन टू एंड थ्री, तो एक डबल बॉन्ड यहां पर होगा, एक और डबल बॉन्ड सिक्स दे रखा है, सिक्स का मतलब बिटवीन सिक्स एंड सेवन, तो सिक्स नंबर कार्बन कौन सा, one two three four five and six, ये सिक्स और ये सेवन, इनके बीच में भी एक डबल बॉन्ड होगा। तो कहने का मतलब ये जो मॉलिक्यूल है, अब जरा देखिए कई लोगों का कहना ये होता है सर आईयूपीएसी का क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा। ठीक से देखो तो ये रिएक्शन के साथ साथ एक आईयूपीएसी का क्वेश्चन भी आ गया है, जिसको आईयूपीएसी ठीक से आता होगा, आईयूपीएसी नेम से स्ट्रक्चर बनाना आता होगा, वो उसके लिए क्वेश्चन आसान होगा, वरना तो ये क्वेश्चन वो नहीं बना सकते। तो आईयूपीएसी पर बहुत अच्छे से कमांड हमारा होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए इसकी रिएक्शन हमें करानी है H plus से। अब देखिए क्या होगा, ये देखिए इसका सॉल्यूशन। ये हमने जो कंपाउंड बनाया था वही कंपाउंड ये रहा। सबसे पहले H plus का अटैक होगा, तो H plus एक तरह से मान लीजिए इलेक्ट्रोफाइल, कहां अटैक होगा? न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफाइल पर। न्यूक्लियोफाइल कौन? ये डबल बॉन्ड या फिर ये डबल बॉन्ड, दोनों डबल बॉन्ड सेम है, सिमेट्रिकल है, तो किसी भी एक पाई बॉन्ड पर अटैक होगा, ठीक है। तो हमने माना कि इसका अटैक इस पाई बॉन्ड पर हुआ, तो अगर इस पाई बॉन्ड पर अटैक इसका हुआ है तो कैसे होगा? सबसे पहले ये पाई बॉन्ड यहां शिफ्ट होगा, ठीक है, यहां पर शिफ्ट हुआ, और इस C ने अटैक किस पे करा? यहां पर H plus पर, ठीक है, इस पर अटैक हुआ इसका, ओके। तो अल्टीमेटली इस C पर एक H का एडिशन हुआ और इस C पे चार्ज क्या हो गया? पॉजिटिव हो गया, पॉजिटिव, ठीक है। अब ये जो कार्बन है ये एज ए इलेक्ट्रोफाइल बिहेव करेगा, और अगर ये इलेक्ट्रोफाइल है, अब इस पर अटैक किसका होगा? न्यूक्लियोफाइल का। अब न्यूक्लियोफाइल यहां पर कौन? तो यहां पर देखिए एक पाई बॉन्ड और है, ये खुद एक इंटरनल न्यूक्लियोफाइल के जैसे बिहेव करेगा, ठीक है। पहले H plus ने इस पाई बॉन्ड पे अटैक करा, इस कार्बन पर, इस वाले C पर एक प्लस जनरेट करा, प्लस जनरेट हुआ, ये खुद एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर में कन्वर्ट हुआ, और यहां पर ये खुद एक न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है, ठीक है। अब ये पाई बॉन्ड फिर से इस पर अटैक करेगा। अब ये पाई बॉन्ड जब इस पर अटैक करेगा तो यहां भी एक बहुत अच्छी चॉइस है, एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट यहां पर है। देखिए सोचिएगा, अगर ये पाई बॉन्ड का मतलब इस C plus से या तो ये कार्बन बॉन्ड बनाए, अगर ये कार्बन बॉन्ड बनाए तो प्लस चार्ज इस पर आएगा और रिंग बनेगी सिक्स मेंबर रिंग, तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। अगर ये कार्बन बॉन्ड बनाता है तो सिक्स मेंबर रिंग बनती है और प्लस आएगा टू डिग्री कार्बन पर। और अगर ये वाला कार्बन बॉन्ड बनाता है तो फाइव मेंबर रिंग बनती है और प्लस आएगा थ्री डिग्री कार्बन पर। तो अब सोचना ये है कि रिंग को प्रेफरेंस दें या स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन को, तो यहां पर हम प्रेफरेंस देंगे स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन को, ठीक है। तो यहां पर होगा क्या, ये पाई बॉन्ड यहां शिफ्ट होगा और ये इस सी पर अटैक करके एक साइक्लिक रिंग जनरेट करेगा। तो जब साइक्लिक रिंग बनेगी तो कुछ इस टाइप से पहले ये, ये एक स्पीशीज बनेगा, इस वाले कार्बन से ये दो मिथाइल, इससे कनेक्ट ये वाला कार्बन हुआ और इस कार्बन के इस सी पे प्लस और इससे भी दो मिथाइल, तो इस सी पे प्लस और इस पर ये दो मिथाइल, ऐसा ये प्लस चार्ज आएगा। अब ठीक से फिर इसको देखें हम, फाइव मेंबर रिंग बनी और फाइव मेंबर रिंग के जस्ट नेक्स्ट एटम पे प्लस चार्ज है, तो एक पॉसिबिलिटी यहां पर और है। एक बार फिर से अब यहां पर क्या होगा, रिंग एक्सपेंशन होगा, ठीक है। रिंग एक्सपेंशन कैसे होगा वो भी देखिए, ये वाले रिंग यहां से निकलकर इस वाले से, या यूं कह सकते हैं बॉन्ड शिफ्ट होगा। बॉन्ड शिफ्ट से मतलब रिंग एक्सपेंशन, ठीक है। रिंग एक्सपेंशन हुआ तो यहां से ये हमने लिखा रिंग एक्सपेंशन से कुछ फाइव मेंबर रिंग इसमें सिक्स मेंबर रिंग में कन्वर्ट होगा और इस वाले सी पे चार्ज प्लस आएगा, ठीक है। तो एक्सपेंशन से ये स्पीशीज मिला। अब ये मिला है तो उसके बाद फिर से ध्यान से देखना होगा, यहां पर ये टू डिग्री कार्बन है, टू डिग्री कार्बन के इधर अल्फा हाइड्रोजन जीरो, इधर भी अल्फा हाइड्रोजन जीरो, तो इससे भी स्टेबल एक कैटायन और हो सकता है। वो क्या कि यहां से एक मिथाइल यहां पर माइग्रेट कर जाए, शिफ्ट हो जाए। तो जैसे ही मिथाइल यहां शिफ्ट होगा, अब प्लस किस पर आ जाएगा, यहां पे प्लस आएगा। मिथाइल यहां पर आया, यहां प्लस। अब जरा देखिए, ये टू डिग्री कार्बोकैटायन था, अब हमें कौन मिला, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन। कहने का मतलब हर बार पहले से ज्यादा स्टेबल कैटायन मिलता जा रहा है हमें, तो फाइनल जो कैटायन होगा वो हमें ये मिलेगा। अब उसके बाद लास्ट स्टेप क्या होगा, तो लास्ट स्टेप यहां पर होगा डी प्रोटोनेशन। तो डी प्रोटोनेशन में बताइए एच कहां से निकलेगा, एच यहां से भी निकल सकता है, एच यहां से भी निकल सकता है और एच यहां से भी निकल सकता है। कौन सा स्टेबल होगा? सेटजेफ एल्कीन की बात करेंगे, याद है ऐसे केसेस में हम कहते हैं कि वो एल्कीन बनेगी जिसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, सेटजेफ एल्कीन। तो एच इसमें यहां इस कार्बन पर जो एच होगा वो एक्सट्रैक्ट होगा और इन दोनों के बीच में बनेगा डबल बॉन्ड। तो देखिए ये डबल बॉन्ड यहाँ पे बना, तो यही इसका फाइनल आंसर होगा। और ये देखते हैं कि ये जो आता है, अच्छा इसमें हमें बताना है कि टोटल sp2 कार्बन कितने होंगे, ये बताना है। तो भाई sp2 कार्बन तो यहाँ पर एक तो ये कार्बन sp2 है और एक ये कार्बन भी sp2 है, तो टोटल sp2 कार्बन जो होंगे वो होंगे टू। यही इसका करेक्ट आंसर होगा।